बजरंग पुनिया। नाम शानदार है, दमदार नाम है। एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा, क्या बनेगा कि बताइएगा कि ओलंपिक ओलंपिक में समापन समारोह में ध्वजवाहक कौन है? तो बजरंग पुनिया है। तो बजरंग पुनिया आपसे सीधा क्वेश्चन ये भी पूछेगा किस खेल से संबंधित है, तो आपको नाम से समझ में आ रहा है पहलवान टाइप के व्यक्ति हैं, टाइप के क्या है, पहलवान ही हैं, ठीक है, कुश्ती से संबंधित हैं।
एमपी में जिलावार प्रोडक्शन जिलावार प्रोडक्शन ही
अब याद रखेंगे कौन सा मेडल जीत रहे हैं, तो आप मेडल बताएंगे।
कौन सा जिला
देखो कैसे याद रखोगे, नाम है इनका बजरंग, नाम है बजरंग, तो बजरंग से ले लो ब्रॉन्ज, बजरंग से ले लो ब्रॉन्ज, तो आपको आसानी से याद हो जाएगा, कंफ्यूज नहीं होंगे।
एक
तो बजरंग पुनिया आपके 2020 टोक्यो ओलंपिक में कौन सा मेडल जीत रहे हैं? तो ब्रॉन्ज मेडल जीत रहे हैं, ठीक है। अब आपको क्या याद रखना है कि बजरंग पुनिया का जन्म कब हो रहा है?
मध्य प्रदेश जिला दे दिया कि एमपी में कितनी
1994, उन्नीस सौ चौरानवे में। और ये बात हम जानते हैं कि यहाँ के ज़्यादातर सभी खिलाड़ी आपके कहाँ से संबंधित हैं? हरियाणा से संबंधित हैं, ठीक है।
चने में कौन सा
अगली बात देखो कि यह विश्व कुश्ती चैंपियन में तीन पदक जीतने वाले इकलौते या एकमात्र आपके भारतीय पहलवान हैं। कभी ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनता है कि बताइएगा कि वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप में ऐसे रेसलर या पहलवान का नाम बताओ जो तीन मेडल जीत चुके हैं, कोई भी तीन मेडल जीत चुके हैं, तो उनका नाम क्या है?
को अलग
बजरंग पुनिया नाम हम लोग बताएंगे। क्या नाम बताएंगे? बजरंग पुनिया बताएंगे।
अच्छा सॉरी
अब ये बात याद रखेंगे कि 6 अगस्त को इन्होंने 65 किलोग्राम कैटेगरी में आपका ब्रॉन्ज मेडल जीता था।
ड्रॉप जोन हो गया
डेट हमें याद नहीं करनी है, लेकिन हमें ये याद रखना है कि ये किस खेल से संबंधित हैं और कौन सा मेडल इनके द्वारा जीता गया है। तो आप बताएंगे ब्रॉन्ज मेडल जीता गया था किसके द्वारा, तो नाम है बजरंग पुनिया। और इनसे एक दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट जो बनेंगे वो ये है, जैसे हमसे कभी एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकते हैं क्या कि बताइएगा कि आपके बजरंग पुनिया ने कॉमनवेल्थ में यानी कि राष्ट्रमंडल खेल में कोई मेडल जीता है, तो बिल्कुल 2014 में इन्होंने वहां पे बेहतर प्रदर्शन किया था। और इसके बाद देखेंगे और एशियाई खेल, ये दोनों इनके लिए महत्वपूर्ण है। और फिर 2018 के 2014 और 2018 और अब 2022 में पता चलेगी क्या स्थिति रहेगी।
एक लाख रुपए
तो आपको याद रखना है कुछ इनकी प्रतियोगिताएं हैं जिनमें इन्होंने बेहतर प्रदर्शन किया था और एकमात्र ऐसे खिलाड़ी हैं जो तीन बार वर्ल्ड चैंपियनशिप में पार्टिसिपेट किया इन्होंने और आपके मेडल जीते हैं, ठीक है।
गेहूं ज्वार गेहूं ज्वार
तो इनका नाम याद रखो बजरंग पुनिया का।
ज्वार ज्वार
ये बजरंग पुनिया है जो आपके ब्रॉन्ज मेडल्स के साथ में
बचपन से सब में अलग अलग टैलेंट होता है उसे कहते हैं एप्टीट्यूड
तीन बार आपकी वर्ल्ड <clears throat> रेसलिंग चैंपियनशिप को जीते हैं।
अलग अलग होता है।
आगे की बात करते हैं वर्ल्ड चैंपियनशिप सिर्फ कुश्ती की।
जाता है किसको डॉक्टर किसको इंजीनियर। जापान में जैसे बच्चा तो उसके।
मीराबाई चानू,
बर्थडे पे सब गिफ्ट
अब देखो मीराबाई चानू की बात करते हैं, ये किस खेल से संबंधित है?
तो बच्चा किसको उठाता?
मीराबाई चानू किस खेल से संबंधित है? वेट लिफ्टिंग, या आप बताएंगे इसको हिंदी में कहते हैं भारोत्तोलन।
मर्ज़ी का सब्जेक्ट। अच्छा कितने लोग अपनी मर्ज़ी से
वेट लिफ्टिंग या इन्हीं को कहते हैं भारोत्तोलन।
आपने अपनी मर्ज़ी
अब याद रखो कि इनका जन्म स्थान क्या है? मणिपुर, इम्फाल। अच्छा याद रखो कि इनके द्वारा भी इनका भी संघर्ष खूब बेहतर रहा और ओलंपिक में उससे भी शानदार उनका प्रदर्शन रहा। जिस व्यक्ति का जितना शानदार संघर्ष होगा प्रदर्शन भी उसका उतना ही बेहतर होगा। जैसा कि आप यहाँ पे देख पाएंगे तो वेट लिफ्टिंग में मीराबाई चानू ने आपको कौन सा मेडल दिलवाया है तो बताओ, ध्यान है कुछ?
ये हो गया एग्रो क्लाइमेटिक प्रॉपर्टी
सिल्वर या रजत?
अब हमें पढ़ना है
सिल्वर मेडल दिलवाएंगी या रजत पदक हमको दिलवाती हैं? नाम कैसे याद रखेंगे? मीराबाई चानू। वैसे इनका नाम है साइखोम, साइखोम मीराबाई चानू।
एग्रो
तो साइखोम सिल्वर से बन रहा है, साइखोम मीराबाई चानू नाम याद रखेंगे। तो याद रखो कि सिल्वर मेडल इनके द्वारा यहाँ पे जीता गया। हमसे देखो 2020 में ज्यादा क्वेश्चन कुछ नहीं बनेगा, पूछेगा नहीं, ये जरूर पूछेगा खिलाड़ी का संबंध किस खेल से है और हाल ही में उन्होंने कौन सा मेडल जीता है, इससे ज्यादा कोई क्वेश्चन नहीं बनेगा, ठीक है। और यदि हाँ उनसे संबंधित कुछ विशेष तथ्य है, फैक्ट है, वो पूछ सकता है, ठीक है। अब देखो कि ये हाल ही में आपको कौन सा पदक दिलवा रहे हैं, तो आपने बता दिया सिल्वर या आपको रजत पदक दिलवाएंगी, लेकिन इन्होंने एक रिकॉर्ड बना दिया 115 किलो का वजन उठा के, 115 नहीं 215 किलो है, ये गलत है, 215 किलो का वजन याद रखिएगा इनके द्वारा उठाया गया था और रिकॉर्ड बनाया गया आपकी मीराबाई चानू के द्वारा। अब देखो यहां से क्वेश्चन बनेगा ये 215 कैसे, एक सौ अड़सठ प्लस पैंसठ करके कुछ होगा, उसमें नोट्स में देखेंगे तो आपको मिल जाएगा।
सर इसमें 202 बता रहे हैं।
एक सौ पंद्रह दो सौ दस तो गोल्ड मेडल जीतने वाले नहीं उठाया।
210, 210,
202 किलो बता रहे हैं।
दो सौ दस टोटल उठाया।
202 है,
इसमें है कि महिला में दो सौ दो सतासी प्लस एक सौ पंद्रह।
हाँ 202 होगा तो सतासी प्लस 115 ऐसे करके है कुछ, ठीक है। तो 202 याद रखिए, 215 नहीं 202 है, ठीक है। कहाँ गया 202 रिकॉर्ड, मतलब अपने यहाँ पे जितने भी खिलाड़ी हैं उन्होंने, हाँ उनसे सबसे ज्यादा वेट लिफ्टिंग में इनका या महिला प्लेयर में, महिला खिलाड़ियों में इन्होंने बेहतर रिकॉर्ड बनाया अभी तक से।
तो रिकॉर्ड कैसे बना? रिकॉर्ड कैसा बना? इंडिया में।
अब देखो अगला फैक्ट ये इंपॉर्टेंट बनेगा। तो मैंने क्या कहा था कि ये कहा, एक तो ये पूछेगा कि किस खेल से वो खिलाड़ी संबंधित हैं, और दूसरा क्वेश्चन ये बनेगा कि हाल ही में कौन सा मेडल या कौन सा पदक उन्होंने जीता है, और यदि उनसे संबंधित कुछ विशेष फैक्ट है तो वो याद रखना है। तो हमने खिलाड़ी का नाम और खिलाड़ी का खेल याद रख लिया, उसके बाद हमने याद रखा कि उनके द्वारा कौन सा मेडल जीता गया। अब ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि दो हज़ार में इनको देश के सबसे बड़े खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया। और देश का सबसे बड़ा खेल रत्न पुरस्कार का उस समय नाम क्या हुआ करता था? राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। तो हमने याद रखा, ये नाम याद रखेंगे, इससे इनको सम्मानित किया गया। ठीक है, अगली बात देखो, 2018 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया, ये भी इंपोर्टेंट पॉइंट रहेगा, एग्जाम में पूछ सकता है। और 2018 में कॉमनवेल्थ में 49 किलोग्राम कैटेगरी में ये खेलती हैं, गोल्ड मेडल लाती हैं, इसी के चलते इनको ये दोनों पुरस्कार या मेडल दिए गए थे या सम्मानित ये की गई थी। किसके चलते? कॉमनवेल्थ के चलते। <clears throat> चलो, आपको कल बताया था, शायद पढ़ाया है आपको यदि याद होगा कि 2018 में आप जेवलिन थ्रो में या भाला फेंक में गोल्ड जीत रहे थे, किस खिलाड़ी के द्वारा?
हाँ। नीरज चोपड़ा।
नीरज चोपड़ा के द्वारा, ध्यान है ना, चलेगा। अब नीरज चोपड़ा को उस समय चूक हो गई या उस समय किसी कारणवश वो उस सिलसिले में, मतलब उस लिस्ट में शॉर्ट, शॉर्ट लिस्टेड नहीं हुए कि इनको उस समय खेल रत्न नहीं दिया गया। बहुत, मैं तो कह रहा हूं बहुत सही हुआ। उस समय तो नहीं कहते अपना कोई काम बन रहा हो बिगड़ जाए तो अपने को बड़ा दुख होता है कि हमारा काम ये नहीं हुआ, ठीक रहा नहीं, साढ़े सात में सिमट जाते। अब कितने मिलेंगे? 3 गुना कर दिया, 25 लाख रुपए कर दिए खेल रत्न पुरस्कार में, कितनी नकद धनराशि कर दी है? 25 लाख रुपए कर दिए। और अगली बार 100% है, सबको पता है, ठीक है। यानी कि अगली बार जो आपका <clears throat> खेल रत्न पुरस्कार दिया जाएगा उसमें नीरज चोपड़ा का नाम आएगा ही आएगा, तो 25 लाख के साथ में उनको सम्मानित किया जाएगा, ये बात याद रखेंगे। तो सही रात 18 में नहीं मिला, ठीक है। अगली बात देखो, <clears throat> 2017 में वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप में भी इन्होंने गोल्ड जीता था, तो ये उतना महत्वपूर्ण नहीं है। ये तीनों पॉइंट आप याद रखेंगे मीराबाई चानू से लेकर के। क्या 2018 में राजीव गांधी खेल रत्न, 2018 में पद्मश्री, और क्यों दिए गए ये दोनों अवार्ड या क्यों सम्मानित किया जा रहा है, तो हम बताएंगे कॉमनवेल्थ में इन्होंने गोल्ड जीता था। कौन से खेल में?
वेट लिफ्टिंग
वेट लिफ्टिंग में, ठीक है। आगे की बात करते हैं, ये है आपकी मीराबाई चानू। वैसे तो हम सब लोग इनको जानते ही हैं, परिचित हैं, हालांकि वो बात अलग है कि <clears throat> परिचित कैसे हैं, इतनी ही दूरी से परिचित हैं, ठीक है। अगली बात देखो, आपसे पूछेगा बताइएगा टोक्यो ओलंपिक में भारत देश को पहला सिल्वर मेडल दिलवाया या पहला कोई भी मेडल दिलवाया था किस खिलाड़ी ने, तो हम बताएंगे मीराबाई चानू ने। तो ये क्वेश्चन भी ठीक बन सकता है, तो इसे हम यहां से याद रखेंगे कि 2020-21 टोक्यो ओलंपिक में किसी भी भारतीय खिलाड़ी के द्वारा सबसे पहले कोई भी मेडल दिलवाया गया, तो हाँ दिलवाया गया, उनका नाम है मीराबाई चानू। और कौन सा मेडल, तो सिल्वर या रजत पदक दिलवाया जाएगा। ये बात हम यहां से याद रखेंगे। आगे की बात देखो, भारतीय <clears throat> महिला बैडमिंटन खिलाड़ी कौन सा नाम हो सकता है?
पीवी सिंधु।
पीवी सिंधु। बहुत बढ़िया बात है। पीवी सिंधु का पूरा नाम
पलानी पता नहीं क्या है।
क्या नाम है? पल्ली का
फलानी ऐसा कुछ।
सिंधु घाटी सब।
परसुला वीण सिंधु।
इसने तब तक देख भी लिया। ये होते हैं एक्सपर्ट लोग, बिन के तब तक आप लोग इधर उधर देखो तब तक हम अपना काम कर लेते हैं। <laughs> ऐसे नहीं बचपन में सर पूछे थे तो अपन रजिस्टर में ऐसे उंगली रखा लगाए ही रहते थे, बिनी सर की जरा नजर हटी अपन ऐसे हाल खटखट।
पुसरला।
हाँ चलो ठीक है, देख तो नहीं लिया?
पुसरला वीण सिंधु।
अच्छा पता है तो इतनी देर में याद आया। अच्छा अच्छा वहां तक, हाँ सही है, चलो अच्छी बात है। तो आप याद रखेंगे पीवी सिंधु को याद रखो, है ना, पुसरला वेंकट सिंधु इनका नाम है। अपने से खैर पूछेगा नहीं, लेकिन याद होना चाहिए, यही तो हम, हमारा जीके है। स्टैटिक जीके में, या ऐसा कहें कि जीके में और है क्या, जीके में कुछ नहीं है, यही सब है। बताओ आपसे पूछ ले, बताओ पी नरहरि साहब का पूरा नाम, आईएएस रहा है ना पी नरहरि साहब, <clears throat> हाँ खूब रहे हैं।
ग्वालियर में रहे ग्वालियर में रहे।
पंकज नरेश।
पंग... <laughs> तो अब वो तो फिर हमारी जिम्मेदारी ना, हम उनको कैसा रिप्रेजेंट करना चाहते हैं। परी की पंडला नरहरि <laughs> और ऐसे एक और नाम है पीटी उषा का फुल फॉर्म ढूंढिएगा, ठीक है।
पुरुषोत्तम भी हो।
चलो तो अब देखो जरा इनको समझते हैं कि ये वो खिलाड़ी हैं भारत की, बैडमिंटन प्लेयर हैं, एकमात्र ऐसी <clears throat> जो आपको भारत के खिलाड़ी के रूप में, भारत के खिलाड़ी के रूप में एकमात्र अभी तक की ऐसी महिला खिलाड़ी, एकमात्र अभी तक, अरे <laughs> एकमात्र अभी तक की महिला खिलाड़ी जो आपको दो मेडल दिलवाएंगे।
सिल्वर।
और अच्छी बात क्या है, लगातार सीक्वेंस इस ओलंपिक फिर अगले ओलंपिक में, आपको पता है 2016 में रियो में थी, 2016 का ओलंपिक रियो में हो रहा था, रियो में सिल्वर मेडल, रियो में कौन सा मेडल, सिल्वर मेडल दिलवाया। और <clears throat> 2020 में थोड़ी सी चूक हुई, कोई बात नहीं है, ब्रॉन्ज, लेकिन 2020 में इनको मेडल लेना बहुत जरूरी था। शर्त लगी थी एक प्रधानमंत्री मोदी से, यदि आप अगले मेडल, अगले ओलंपिक में, हाँ अगले ओलंपिक में यदि आप, देखो हमारे मोदी जी बहुत जोरदार आदमी है, समझो आप बात को, हाँ तो उन्होंने कहा कि यदि, जब मैंने बताया आपको शायद एक फोटो दिखाया होगा, पैरा पैरा ओलंपिक के जो खिलाड़ी थे उन सबके साथ में सेंटर में थे, तो ऐसे ही वो सबकी सभी खिलाड़ियों को उत्साहित करने के लिए, मोटिवेट करने के लिए मिलते भी थे उस समय।
प्रधानमंत्री भावना में
तो जब ये यहाँ से रियो से जीत करके आए तो कहा कि हम आपसे अगली बार फिर मिलेंगे और हम लोग बैठ के आइसक्रीम खाएंगे, कॉफी पिएंगे, बस शर्ते आपको अगली बार मेडल जीत के लाना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं वही शर्त का सवाल था, अब डिपेंड करता है कौन जीतता है। तो अब उन्होंने खूब अपना भरसक प्रयास किया, उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता टोक्यो ओलंपिक में, और अब ये मोदी जी के पास जाते हैं, सभी खिलाड़ी मिलने के लिए गए या उन्होंने मीटिंग रखी प्रधानमंत्री साहब ने, और बढ़िया फिर सभी लोगों के साथ गेट टुगेदर और ये सारी बातें। तब उन्होंने कहा कि आपने वास्तव में कहा और करके दिखा दिया। ये मेरे हिसाब से अपने आप में एक बहुत बड़ी बात होती है कि हम किसी के चैलेंज को एक्सेप्ट करके उसको पूरा कर देना।
देखो वादे तो सर, हर कोई कर सकता है लेकिन निभा नहीं सकता। एक ऐसा इतिहास में कैरेक्टर मिलता है आपको, शेरशाह सूरी, उन्हीं की सेना में रह रहा है, उनका ही खा रहा है और उनको ही समझा रहा है कि एक दिन ऐसा आएगा कि मैं मुगलों को भारत से खदेड़ दूंगा।
तुमको
और वास्तव में उसने करके दिखा दिया। मुगल कितना मजबूत, मतलब मजबूती से भारत में जम रहे थे, लेकिन उसने, अब ये है कि आपके पास मौका कब आए, लेकिन हमें सतर्क रहना चाहिए। अब जिन्हें की ढीली डाली तैयारी चल रही थी, पढ़ लेंगे, और वर्ष उसी वर्ष में पेपर आपका सिंपल आया, लूज आया, अब अच्छी तैयारी होती ना, एवरेज भी होती तो पास हो जाते। तो ये है कि साहब आप ऐसा नहीं कि कमजोर कभी नहीं पड़ना है, मजबूती के साथ लगे रहो। तो ये ऐसी खिलाड़ी बनी है महिला खिलाड़ी पीवी सिंधु कि लगातार दोनों ओलंपिक में कोई ना कोई मेडल आपको दिलवा रही हैं। एक बार सिल्वर मेडल दिलवा दिया, एक बार आपको ब्रॉन्ज मेडल दिलवा दिया। <clears throat> अब देखें, ये तो आप सभी परिचित हैं इनसे। अगली बात देखते हैं कि इनको अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है 2013। पीवी सिंधु की बात कर रहे हैं तो आप जानते हैं कि पीवी सिंधु की बात कर रहे हैं तो पीवी सिंधु को वर्ष 2013 में अर्जुन खेल रत्न या अर्जुन खेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अच्छा, आप ये तो जानते हैं कि देश का सबसे बड़ा खेल रत्न पुरस्कार कौन सा है? राजीव गांधी है। कब शुरू हुआ था?
वो तो मतलब
हम्म
साठ बासठ में
नाइनटीन इक्यानवे बयानवे कह दो, नाइनटीन नाइनटी वन नाइनटी टू, ठीक है। तो ये तो राजीव गांधी खेल रत्न हो गया इक्यानवे बयानवे में। अब आपसे पूछता है कि बताओ अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी?
पहले हुआ उससे पहले।
नाइनटीन, हाँ ये 1961 में हुआ था। लेकिन मुझे ये समझ में नहीं आती, ये तो भारत में ही हो सकता है। क्या हो सकता है, जो पुरस्कार भारत में कब से चल रहा है, 1961 के आसपास शुरू हुआ था, उस पुरस्कार को कह दिया तुम छोटे हो, और इक्यानवे में शुरू हो रहा है कि तुम बड़े हो। तो कहीं ना कहीं एक ही जो बात है कि साहब नाम कौन का लग गया है, राजीव गांधी जी का नाम जुड़ गया है, तो इसलिए पुरस्कार सबसे बड़ा बना दिया, सर्वोच्च बना दिया, और अर्जुन पुरस्कार सबसे छोटा, मतलब सेकंड, दूसरा सबसे बड़ा खेल रत्न या खेल पुरस्कार हम कह सकते हैं किसको, अर्जुन पुरस्कार को। ठीक है, तो 2013 याद रखो, 2013 में इनको सम्मानित किया गया पीवी सिंधु को। अगली बात देखो, पद्मश्री कब मिलेगा? 15। कैसे याद रखोगे? 2013, 2015, ठीक है, 2016। अब देखो यहां पे देखो 2016 में दो काम होंगे। क्या काम होंगे तो आपको पता है, एक तो यहाँ पे सिल्वर जीत रही हैं और सिल्वर जीत के आई तो इनको राजीव गांधी खेल रत्न के लिए सिलेक्ट कर लिया गया, ठीक है। और दूसरी बात देखो, सीधे आ जाओ फिर 2020 में फिर से दो काम, 2020 में फिर से दो काम, कौन कौन से? एक तो पद्म भूषण और दूसरा आपका ब्रॉन्ज, दूसरा आपका ब्रॉन्ज। मीराबाई चानू को याद करो अब, अब मीराबाई चानू को याद करो कि 2018 में जैसे कॉमनवेल्थ जीतती हैं, गोल्ड मेडल जीतेंगी, उनको भारत में पद्मश्री से सम्मानित किया गया और खेल रत्न से सम्मानित किया गया। वैसे ही हमने यहां से याद किया कि अर्जुन पुरस्कार 2013 में आपसे क्वेश्चन पूछेगा, बताइएगा कि आपकी पीवी सिंधु को किस वर्ष अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था?
2013। ये पीवी सिंधु का पुरस्कार था तो अपन ने कहा ये तेरह पुरस्कार है, ये तेरह पुरस्कार है, तू ले जा, ठीक है, तेरह पुरस्कार है तो आप याद रखेंगे 2013 में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित की गई पीवी सिंधु। फिर आप बताएँगे पद्मश्री मिल गया, फिर हम बताएँगे पद्मश्री मिल गया, और पद्मश्री के अलावा याद रखो कि आप यहां से 2016 में दो बातें याद रखेंगे, सिल्वर और सिल्वर के अलावा राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, ठीक है, दो बात। अगली 2020 में याद रख लेंगे कि 2020 में पद्म विभूषण और 2021 के टोक्यो ओलंपिक में इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता, ठीक है। आगे की बात देखो, और विशेष तो यह है कि ये दोनों पदक, दोनों मेडल की बात होगी टोक्यो में और रियो में, ठीक है, ये हम बहुत अच्छे से जानते हैं, यहां से कोई पढ़ने की ऐसी विशेष बात नहीं है, ठीक है। विश्व चैंपियनशिप ये ज्यादा उतनी महत्वपूर्ण नहीं है, इनमें से एक दो याद रखेंगे, जैसे आप याद रख सकते हो विश्व चैंपियनशिप ये दो तीन बार जीतती हैं, ठीक है, ये क्योंकि पुराने सभी आंकड़े हैं उतने ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। यहां आओ सीधे सीधे, यहां से, यहां से भी चलो, तो आपको पीवी सिंधु के बारे में तीन चार बातें याद रखना जो अपने एग्जाम के हिसाब से महत्वपूर्ण हैं। जैसे पहली बात कर लें तो आपसे पूछेगा कि ऐसी एकमात्र महिला खिलाड़ी जो आपको कोई भी दो मेडल लगातार दो ओलंपिक में दिल, दिल, जितवाएंगी या दिलवाएंगी, तो पीवी सिंधु है। एक बार कौन सा मेडल जीत लिया? सिल्वर, फिर ब्रॉन्ज। अब पूछेगा कि बताओ पद्मश्री मिला है, कब मिला है?
जी। दो हजार सो नहीं सो पद्म भूषण मिला है सर।
पद्म विभूषण, हाँ पद्म भूषण है, मीराबाई चानू पद्म भूषण है, ठीक है।
पद्म भूषण है बीच में। पंद्रह श्री पद्मश्री पंद्रह।
पद्मश्री 2015 में, अर्जुन
तेरह।
13 में, अर्जुन मिला है 2013 में। फिर पूछेगा खेल रत्न 2016, और यहां पे राजीव गांधी मिल गया, और यहां पे इनको ब्रॉन्ज मिल गया, सिल्वर, सिल्वर यहां पे सिल्वर मिल गया, ठीक है।
सोलह।
अगली बात देखो, फिर पूछेगा कि पद्म भूषण के साथ यहां पे आप ब्रॉन्ज भी याद रख लो, ठीक है। तो एक साथ हम सारे मतलब इनके आसपास के जो भी अवार्ड रहेंगे, सम्मान रहेंगे, उनको हम लोग एक साथ यहां से याद कर लेंगे, ठीक है। अगली बात देखो, <clears throat> उबेर कप वगैरह इनसे संबंधित हैं, अभी ये इतने ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं रहे। अब देखो आगे की बात करते हैं, अगले खिलाड़ी की बात करते हैं। अगले खिलाड़ी आपके सामने जो आएंगे ये हैं टोक्यो ओलंपिक की बात करें, हॉकी की बात करेंगे। अब देखो अगला जो ब्रॉन्ज मेडल आपको दिलवाएंगे वो कौन दिलवाएगा, तो भारत की हॉकी टीम ने हमको अगला ब्रॉन्ज मेडल दिलवाया। अब जैसे कि बात करेंगे कि 41 साल बाद आपने लास्ट या पिछली बार जो कोई भी मेडल जीता था वो हमने 1980 में जीता था। ध्यान आ रहा है कि हमने, अच्छा हाँ, तो हमने लास्ट मेडल जो जीता था वो कब जीता था? 1980, याद रखेंगे। उसके बाद 2021 में हमने दोबारा से शुरुआत कर दी हॉकी में कोई भी मेडल जीत करके। तो आप बताएंगे हमने हॉकी में 2021 में 41 साल बाद आप ब्रॉन्ज मेडल जीत रहे हैं। 41 ईयर के बाद में हमने ब्रॉन्ज मेडल जीता। और अच्छी बात क्या है कि इसमें आपके मध्य प्रदेश से खिलाड़ी शामिल हैं, इनका नाम है विवेक सागर, और विवेक सागर ने भी अच्छा प्रदर्शन किया और आप याद रखेंगे इनको मध्य प्रदेश गवर्नमेंट या एमपी सरकार के द्वारा सम्मानित भी किया गया है और इनको सेकंड रैंक का अधिकारी बना दिया गया है, डीएसपी के पद पर नियुक्त कर दिया गया है। ठीक है, ये भी बात हम यहां से याद रख लेंगे। अगली बात देखो, <clears throat> आप देखेंगे कि 1980 में हमने लास्ट पदक लिया था, मॉस्को रूस में ओलंपिक हो रहा था, लेकिन बाई चांस कभी पूछता है कि इस टीम के उस समय कप्तान कौन थे, तो आप बताएंगे वासुदेवन भास्करन। ठीक है, वैसे तो ये खैर उतना महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। लास्ट मेडल आपने कब जीता था, तो आप बता देंगे 1980 में। अच्छा, ये कौन सा मेडल था? गोल्ड था। ये अंतिम भी आपका गोल्ड था। और हमने अब शुरुआत कहां से की है? ब्रॉन्ज से की है। हमने अब शुरुआत जो की है वो ब्रॉन्ज से की है, ये बात याद रखेंगे। ये आपकी हॉकी टीम है जो इस बार बेहतर प्रदर्शन किया इसने। कहीं ना कहीं हम देखेंगे कि महिला हॉकी टीम ने भी बड़ा जबरदस्त प्रदर्शन किया, लेकिन किसी कारणवश हम अंतिम पड़ाव में आकर के हार गए थे। थोड़ा सा और मेहनत कर जाते या थोड़ा सा समय और साथ देता तो हम भी कहीं ना कहीं ब्रॉन्ज लेकर के आ जाते। ठीक है, जैसे पीटी उषा वाला सीन याद रख सकते हैं, चौथे नंबर पे आई थी। ठीक है, चलेगा। अगली बात देखते हैं जरा इसमें। तो यहां पे देखेंगे कि जैसे टोक्यो ओलंपिक में कुश्ती में मिली चांदी, यानी कि भारत की तो चांदी चांदी है, लेकिन उस व्यक्ति को चांदी मिली जिसको उम्मीद नहीं थी। हम लोग पहले दाव लगा रहे थे किस पे, बजरंग पुनिया पे, कि साहब पुनिया साहब तो इस बार गोल्ड लेके आएंगे, क्योंकि पिछले 2013-14 के बाद से ये मान लो कि इंटरनेशनल लेवल पे सबसे ज्यादा रेटिंग में जो कोई रेसलर था उनका नाम था बजरंग पुनिया। सबसे हाईलाइट, सबसे टॉप पे चल रहे थे, लेकिन समय का भी हिसाब किताब होता है। ठीक है, समय को कुछ ठीक नहीं लग रहा, मैंने कहा रुको साहब जरा, आप बजरंग हो अच्छी बात है, लेकिन ये बेचारा दही खा खा के आया है। रवि कुमार दहिया जी आए हैं। अच्छा, रवि कौन सा जीतेगा? तो रा से रवि, रा से रजत, तो ये जीतेंगे कौन सा? सिल्वर मेडल जीतेंगे। तो हम देखेंगे, अच्छा चांदी है यहाँ पे पहले से, तो ये आपको कौन सा मेडल दिलवाएंगे? सिल्वर मेडल दिलवाते हैं। अब ध्यान ऐसे रखना है कि बजरंग पुनिया, तो आप बताएंगे ये थर्ड कैटेगरी में पहुंचते हैं, ये ब्रॉन्ज मेडल हमको दिलवाते हैं। कौन सा दिलवाएंगे? ब्रॉन्ज मेडल दिलवाते हैं। और रवि कुमार की बात करेंगे या रवि दहिया की बात करेंगे, ये हमको सिल्वर मेडल दिलवा रहे हैं। ठीक है, और ये भी आप देखो उम्र हालांकि इनकी भी ज्यादा नहीं है, लेकिन इनकी शारीरिक कदकाठी देखेंगे तो अपने को लगेंगे ये 30-32 साल के होने चाहिए। तो ऐसा अनिवार्य नहीं है, क्योंकि वहां की जलवायु ऐसी है जहां पे ये लोग रह रहे हैं, परवरिश जहां पे हो रही है, उनके खान पान बहुत बढ़िया है, हम लोगों के जैसे नहीं है, इसलिए हमारे शरीर की कदकाठी और उनकी कदकाठी में थोड़ा सा डिफरेंस है। ठीक है,
छोटे आते जा रहे हैं छोटे छोटे होते जा रहे हैं।
क्या <laughs> तो है ना ये <laughs>
छोटे होते जा रहे हैं।
गलत तो सीधे करिए।
चलेगा, अगली बात देखो। अब जैसे कि बात की जाए कि 2020 और 21 के चैंपियनशिप में इन्होंने पहले गोल्ड जीत चुके थे, हालाँकि अच्छा प्रदर्शन चल रहा था इनका। अब देखो कि रवि, इन्होंने कौन से पहलवान को पराजित किया? रूस के पहलवान को, ठीक है। ये पॉइंट ठीक है, इतना महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट तो ये बनेगा कि आपको कुश्ती में या रेसलिंग में किस खिलाड़ी के द्वारा सिल्वर मेडल दिलवाया गया था, तो हम बता देंगे रवि कुमार दहिया के द्वारा। अगली बात देखते हैं, जैसे कि बात की जाए कि किस कैटेगरी में खेल रहे थे, तो 57 किलोग्राम की कैटेगरी में खेल रहे थे ये, ठीक है। और अब देखो अगले खिलाड़ी के बारे में, ये है आपके रवि कुमार दहिया, ये बिल्कुल ओलंपिक वाला वही सीन है, इसको पटक के और अब आगे मेडल के लिए आगे चलते हुए आपके रवि कुमार दहिया, ठीक है। लग रहा है ना शानदार, वास्तव में पहलवान जैसा लग रहा है, उसमें कोई दोहरा नहीं, बात लग क्या रहा है ही, ठीक है। होना भी चाहिए कदकाठी जैसा, नहीं तो राजपाल यादव जैसे कोई व्यक्ति मान लो पहलवान बन गया तो फिर वो कुश्ती जैसी फिल्म बनती फिरेगी फिर, ठीक है। अगली बात देखते हैं, जैसे आप देखें टोक्यो ओलंपिक में इस महिला खिलाड़ी ने भी बहुत अच्छा प्रदर्शन किया, लवलीना बोरगोहेन, ठीक है। हाँ, अब देखो, अच्छा अभी तक एक क्वेश्चन आपसे बिना अभी जो पढ़ाया उतने में से ही है कि अभी तक कितने भारतीय बॉक्सिंग खिलाड़ियों ने पदक या मेडल जीता है। अभी तक कितने बॉक्सिंग प्लेयर भारतीय की बात कर रहे हैं जिन्होंने कोई भी मेडल जीता है?
विजेंद्र सिंह है विजेंद्र सिंह है।
विजेंद्र सिंह है,
लवलीना मैरी कॉम
मैरी कॉम,
और ये तीसरी हो गई।
और भी
मतलब टोटल तीन हो गए। इनके अलावा कोई है?
पुराना हो तो पता नहीं।
इनके अलावा और कोई नहीं है। अभी तक मात्र तीन ही हैं जो ओलंपिक में आपको कोई ना कोई मेडल दिलवा रहे हैं। तो सबसे पहले विजेंद्र सिंह को याद रखेंगे, हाँ, और फिर आपकी मैरी कॉम, और अब नाम याद रखेंगे बोरहगन। अब देखो कि ये आपके, इन्होंने हाल ही में भारत को ब्रॉन्ज मेडल दिलवाया ओलंपिक में, नाम क्या है? बोर ब्रॉन्ज। मतलब इस बार के खिलाड़ी ने पहले ही फिक्स कर दिया कि हम कौन सा मेडल लेंगे।
इस बार सब सात सात गोल्ड गोल्ड चाहिए।
हाँ, वो अपने हिसाब से चल रहे हैं, तो उन्होंने कह दिया हम बोर हो गए, हम ब्रॉन्ज दे देना, हमें ज्यादा नहीं चाहिए, क्योंकि हम पहली बार खेलने जा रहे हैं, हम इसी में सेटिस्फाई, हमें कोई दिक्कत नहीं है। तो आप याद रखिएगा कि लवलीना ओलंपिक में भारत को मेडल दिलाने वाली महिलाओं की बात करेंगे तो दूसरी महिला खिलाड़ी बनेंगी, और पहली तो आपको पता ही है 2012 में मैरी कॉम थी, ठीक है। अगली बात देखते हैं, अगला पॉइंट देखो, <clears throat> ये भी आपकी असम से संबंधित हैं। किस राज्य से संबंधित हैं? असम से। यानी कि नॉर्थ ईस्ट की बात की जाए, वो छोटे-छोटे सात राज्य जिनमें से कई सारे बेहतर बेहतर खिलाड़ियों ने प्रदर्शन किया है और अपने क्षेत्र का वहां पे नेतृत्व कर रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है। अगली बात देखिएगा कि ओलंपिक में आपने सबसे पहले 2008 में ब्रॉन्ज जीता था, किस खिलाड़ी के द्वारा? विजेंद्र सिंह के द्वारा। उसके बाद देखेंगे ओलंपिक में बॉक्सिंग में ब्रॉन्ज जीतने वाली दूसरी महिला खिलाड़ी बनी है और पहली महिला खिलाड़ी है मैरी कॉम। तो हम तीनों के नाम बहुत अच्छे से जानते हैं। ये सबसे पहली, सबसे रिसेंटली हैं जो हाल ही में जीती हैं लवलीना बोरगोहेन, और ये वो महिला, पहली महिला खिलाड़ी हैं जो आपको पहली बार बॉक्सिंग में 2012 में पदक या मेडल दिलवाती हैं, और ये पहली बार कौन? विजेंद्र सिंह। तो अपने पास तीन ऐसे खिलाड़ी हो गए हैं जो आपको बॉक्सिंग में कोई ना कोई मेडल दिलवाए हैं। मेरे हिसाब से तीनों ने एक ही मेडल एक ही कैटेगरी में दिलवाया है, ठीक है। तो हम ये भी बात याद रख लेंगे, ब्रॉन्ज मेडल तीनों खिलाड़ी के द्वारा ओलंपिक में बॉक्सिंग में दिलवाया है। अच्छी बात है। आगे की बात करें जरा, देखें भारत को ओलंपिक में पहला व्यक्तिगत मेडल दिलवाने वाले खिलाड़ी केडी जाधव थे, और खेल हमें पता ही है, ठीक है, रेसलिंग।
ज़्यादा
हाँ, और देखो ओलंपिक पदक में जीतने वाली पहली भारतीय महिला कर्णम मल्लेश्वरी, और किस खेल से संबंधित है? वेट लिफ्टिंग। किस खेल से संबंधित है? Weight lifting 2000 Sydney, weight lifting और 2000 ओलंपिक सिडनी में हो रहा था। फिर पूछेगा कि बताइए व्यक्तिगत आपको सिल्वर मेडल किसने दिलवाया था, इंडिविजुअल, तो राजवर्धन सिंह राठौड़। अब ये पहला ऐसे, पहले ऐसे खिलाड़ी बने जो आपको पहली बार व्यक्तिगत आपको सिल्वर मेडल दिलवाएंगे। लेकिन इसी सिल्वर को उन्हीं के खेल के सेगमेंट में निशानेबाजी में गोल्ड में किसने बदला था? अभिनव बिंद्रा ने बदला था। किसने बदला था? अभिनव बिंद्रा ने 2008 में। तो इसका मतलब ये हुआ ये 2004 में खेल रहे हैं, ये तो है। इसका मतलब क्या हुआ, ये 2004 के ओलंपिक में है। अब याद रखेंगे यहां पे भी लिखा भी है, देश का पहला व्यक्तिगत रजत पदक दिलवाया, और व्यक्तिगत गोल्ड पूछेगा तो अभिनव बिंद्रा। <coughs> सॉरी। अगला देखिएगा कि पहला व्यक्तिगत स्वर्ण की बात कर लेंगे तो बीजिंग में लेकर के आते हैं आपके अभिनव बिंद्रा। अगली बात देखो <clears throat> Sushil Kumar के बारे में, ये साइना नेहवाल, सॉरी आपके पीवी सिंधु और आपके सुशील कुमार एक ही कैटेगरी में है। कैसे? ये भी दो मेडल जीत चुके हैं, दो ओलंपिक लगातार, और कहीं ना कहीं पीवी सिंधु भी लगातार आपके दोनों ओलंपिक में मेडल जीते हैं।
लगातार वो भी जीत।
तो चलो देखते हैं। तो सुशील, सुशील कुमार 2012 में आपका ब्रॉन्ज मेडल, ब्रॉन्ज मेडल जीतते हैं। और इसके बाद देखो साइना नेहवाल पहली बार, साइना नेहवाल सिल्वर, अच्छा 2012 में है ये सिल्वर, 8 में कर दो, 2008 में कर दो ब्रॉन्ज। अगली बात देखो मुक्केबाजी में मेरी कॉम के द्वारा, मेरी कॉम के द्वारा पहली बार आप 2012 में देखेंगे ब्रॉन्ज मेडल दिलवाया गया या जीता गया, ब्रॉन्ज मेडल दिलवाया गया। अच्छा अब देखो साक्षी मलिक, ये सुना है 2016 में, साक्षी मलिक 2016 में और पीवी सिंधु, दो ही नाम थे मात्र, ठीक है, दो ही नाम है, ज्यादा नहीं है, और ठीक भी है कि जितना कम कंटेंट रहेगा उतना पढ़ने में आसानी रहेगी। तो 2016 में दो ही नाम याद रखेंगे, एक तो रेसलिंग में जो आपको ब्रॉन्ज दिलवाएँगी और दूसरा खिलाड़ी का नाम याद रख लो आपके पीवी सिंधु जो आपके टेनिस में सिल्वर दिलवा रही हैं। ठीक है, लेकिन यहां से याद रखेंगे एक पॉइंट बन सकता है, आपसे पूछ लेगा कि बताएं हमें टेनिस में महिला बैडमिंटन में, बैडमिंटन में पहली बार सिंगल, फीमेल सिंगल में पहली बार आपको कोई भी मेडल हमें किस खिलाड़ी के द्वारा दिलवाया गया, तो आप क्या बताएंगे? साइना नेहवाल। अब एक और क्वेश्चन बनेगा कि बताइएगा कि भारत की एकमात्र या पहली महिला पहलवान जो आपको कोई भी मेडल दिलवा रही हैं, तो हम बताएंगे देश की पहली महिला पहलवान कर्णम मल्लेश्वरी रेसलर नहीं है, वेट लिफ्टिंग। हाँ, तो आप क्या बताएंगे इस बात के तो साहब साक्षी हैं, खुद ही साक्षी बन गए कि साहब हम पहली बार क्या कर रहे हैं, रेसलिंग में महिलाओं का नेतृत्व कर रहे हैं और आपको ब्रॉन्ज मेडल भारत को दिलवा रहे हैं। तो आप याद रखना कि कई खेल अलग-अलग हैं, उनमें खूब दमखम लग रहा है, तो ऐसी बात नहीं कि सब आपके रेसलिंग या सब आपके कुश्ती या पहलवानी जैसे खेल होंगे। ठीक है, तो कर्णम मल्लेश्वरी वेट लिफ्टिंग में है और साक्षी मलिक आपकी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन ये है, अगला क्वेश्चन ये है आपका कि बताइएगा, आपसे क्वेश्चन पूछे कि हाँ, कि आपके 2016 के ओलंपिक में ओपनिंग सेरेमनी या समापन में, शुरू में या एंड में, किस में ये ध्वजवाहक बनी थी?
एंड में स्टार्टिंग में स्टार्टिंग
समापन। नहीं समापन में है सर।
साक्षी मलिक।
स्टार्टिंग में कौन है?
इधर स्टार्टिंग में तो
स्टार्टिंग में तो है सर अपने क्या बोलते हैं? हाँ ना। अभिनव बिंद्रा। अभिनव स्टार्टिंग में।
अभिनव बिंद्रा है। ये एंड में मैंने ये बताया था कि इनके द्वारा बेहतर प्रदर्शन किया गया था। अब हालांकि आपको लग रहा होगा जब उन्होंने सिल्वर दिलवाया तो उनको क्यों नहीं, लेकिन कमेटी ने इनको प्रेफरेंस दी और इन्हें सेलेक्ट किया गया था। तो याद रखेंगे आपके समापन समारोह में जो ध्वजवाहक बनी थी उनका नाम क्या है 2016 में। तो 2016 की बात कर रहे हैं, नहीं तो 20 में आ जाओ कहीं। तो 2016 में है साक्षी मलिक और 20 में समापन समारोह की बात करेंगे तो बजरंग पुनिया। समापन की बात करेंगे तो बजरंग पुनिया, और अपन ओपनिंग की, ओपनिंग सेरेमनी की बात करेंगे तो मैरी कॉम और मनप्रीत।
मनप्रीत और मैरी
ठीक है, चलो अगली बात देखो, अगला पॉइंट देखते हैं कि पीवी सिंधु इतिहास में पदक जीतने वाली, यानी कि ये तो हमें पता है रजत पदक जीतने वाली पहली महिला खिलाड़ी हैं आपकी बैडमिंटन में। कौन है? पीवी सिंधु। अब एक पॉइंट और ऐड कर देंगे इसमें ही हम, कौन सा, कि ये ऐसी भी एकमात्र महिला खिलाड़ी बन गई हैं जो दो ओलंपिक में लगातार कोई ना कोई पदक इन्होंने जीते हैं। ऐसे ही आपके सुशील कुमार भी हैं जिन्होंने दो लगातार ओलंपिक में कोई ना कोई पदक जीते हैं। ठीक है, <clears throat> Mary com चूक हो गई इस बार थोड़ी सी।
पांचवा क्या था सर इसमें लिखा था ना पांचवा?
वो भारत की पांचवी महिला खिलाड़ी।
अरे पहले मतलब पांचवी में
ये भारत की पांचवी महिला खिलाड़ी हैं जो आपको कोई ना कोई पदक या सिल्वर मेडल दिलवा रही हैं, ठीक है। अभी तक पाँच महिला खिलाड़ियों को सिल्वर मेडल मिला है। टोक्यो ओलंपिक जी बीच में कहां से आ गए, यहां आओ। अगली बात देखते हैं, कितने खिलाड़ी हुए हैं इसमें अभी, सभी हो गए क्या?
हो गए शायद
चलो इस पे समझते हैं एक बार। देखो शुरुआत करते हैं। आपने बात की थी, आपको पता है कि हमने गोल्ड मेडल, एक मिनट रुको, हमने यहाँ पे गोल्ड मेडल की बात की जाएगी तो आपको पता है नीरज चोपड़ा, ठीक है। उसके बाद हमने कितने सिल्वर जीते हैं? अच्छा पहले एक मिनट रुको जरा, पहले हम यहाँ पे ये बात करें कि 2020 और 21 में आपने जो तीन अलग अलग दिख रहा है,
जी दिख हाँ पर इस पे नहीं दिख रहा होगा।
हाँ सर।
चेंज कर लो कलर।
सर नया ही पेज निकाल लो।
ब्लैक ले लीजिए सर।
नया पेज निकाल लो।
कर लिए चेंज।
ब्लैक रहना चाहिए।
इस पे दिख जाएगा,
हम्म, यहाँ दिख रहा है।
हम्म,
ये सही है। लेकिन वो चला गया।
ठीक ठीक दिख जाएगा इस पे,
काला हो गया।
जी भी बड़ी समस्या है, इस पे आ जाएगा।
दिख जाएगा इस पे दिख
अब देखो ये क्लियर ही तो नहीं होगा, अब यहाँ से समस्या तो
क्लियर हो जाएगा सर।
मैं पूरा क्लियर कर दूंगा फिर। <laughs>
पेन क्या है?
हाँ सर वो रबर है रबर रबर।
चलो इसी पे समझते हैं।
ऊपर
ऊपर ऊपर नीले में
ऊपर नीले ऊपर।
ये
ये इसमें इसमें
पेन टाइप जो दिख रहा था वो।
पेन ये ना पेन ये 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 इरेजर ये इरेजर इरेजर
हाँ अब आ जाएगा।
हाँ ये वाला बहुत बढ़िया बहुत
अरे
ओ चला गया।
बढ़िया।
ये।
आज ही ये बात मैंने क्लास में एक में कही थी कि जहां भी मैं जाता हूं वहां मुझे सब जगह गुरु मिलते हैं। मतलब ये व्यंग नहीं है, ये सही बात है कि हम हर जगह सीख सकते हैं। अब ऐसा नहीं कि छोटे से सीख रहे हैं कि बड़े से सीख रहे हैं कि बच्चे से सीख रहे हैं, अरे सीखना है कहीं से भी सीख सकते हैं। तो आज ये बात सिद्ध भी हो रही है। <laughs> चलेगा देखो इति सिद्ध। <laughs> क्या बता रहे थे? हाँ 2020-21 की यदि बात करते हैं तो 2020-21 में सबसे पहले ये याद रखो कि टोक्यो ओलंपिक में हमने कितने गोल्ड जीते, कितने सिल्वर जीते और कितने आपने ब्रॉन्ज जीते। तो एक गोल्ड है,
एक दो सिल्वर
दो सिल्वर, हाँ अब चार bronze, total number of medal अपने पास हो गए सात।
चार ब्रॉन्ज।
अब देखो यहाँ पे नाम लिख लेते हैं, नाम है नीरज चोपड़ा, नाम है नीरज चोपड़ा। फिर आपसे पूछेगा दो में, तो आपको सबसे पहले रवि लिखो, रवि दहिया, और इसके बाद मीराबाई चानू, साइखोम मीराबाई चानू। अब देखो यहाँ पे चारों के नाम लिख लें, चारों में सबसे पहले लवलीना लिख लो, उसके बाद बजरंग को लिख लो, बजरंग पुनिया आ गए, इसके बाद लिख लो आप हॉकी टीम लिख लो, और आपकी पीवी सिंधु को लिख लो। ठीक है, तो इतने खिलाड़ियों की हमने चर्चा कर ली है। अब देखो इनमें से हमसे पूछेगा कि बताओ कौन सा खिलाड़ी का संबंध क्या है, तो नीरज चोपड़ा आप जानते हैं भाला फेंक जेवलिन थ्रो, तो ये भाला फेंक या जेवलिन थ्रो है, और इन्होंने एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया, इन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया 86.56 या 57 है ना, 56 57 जो भी है, ये भाला फेंक करके मीटर में याद रखेंगे, इन्होंने विश्व रिकॉर्ड बना दिया। किसने? नीरज चोपड़ा ने। अब नीरज चोपड़ा के बारे में थोड़ी बहुत बात और याद रखो, ये आपके भारतीय सेना में पदस्थ हैं, इंडियन आर्मी में पदस्थ हैं, तो इनको हाल ही में 2020 में 26 जनवरी 2020 को विशिष्ट सेवा पदक या मेडल से इनको सम्मानित किया गया था। क्या किया गया था? इनको सम्मानित किया गया था, ये वाला पॉइंट याद रखो। अब उसके बाद इन्होंने 2018 के कॉमनवेल्थ में, 2018 के कॉमनवेल्थ में गोल्ड जीता, ये भी पॉइंट याद रख लो, इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि अगले कॉमनवेल्थ के लिए फिर से तैयार है गोल्ड के लिए। ठीक है, अब जैसे रवि दहिया की बात कर लो तो ये कौन है? रेसलर है, पहलवान है, और हमें मेडल पता है कौन सा मेडल जीता, सिल्वर मेडल जीता। और उसके बाद मीराबाई चानू को याद रखो, मीराबाई चानू से बहुत सारे क्वेश्चन बनेंगे, इसलिए बनेंगे क्योंकि इनको कई बार सम्मानित किया गया है अलग-अलग क्षेत्र में, और इस बार क्योंकि 2018 से देख लो, दो, 2018 कॉमनवेल्थ की बात करें तो यहां पे आप देखेंगे गोल्ड जीत रही हैं, बोलो हाँ। अब गोल्ड जीता, गोल्ड जीतने के बाद इनको एक सम्मानित, एक सम्मान से, पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। कौन सा? खेल रत्न, राजीव गांधी खेल रत्न से सम्मानित किया गया।
राजीव
अब इनको कोई दूसरा पुरस्कार पद्मश्री 2020 में दिलवा रहे हो कि 2018 में?
अठारह में बीस पता नहीं।
2020 में, 2018 में ही सारी बातें वही है उसी वर्ष में। मैंने क्या बताया, कॉमनवेल्थ जीती इसलिए उनको उसी वर्ष में सम्मानित किया गया। ऐसे हाँ, दोनों चीजें, दोनों पुरस्कार उसी स-, उसी सम्मान के साथ में, मतलब एक ही वर्ष में दिए गए, ऐसे करके याद रखो।
तो राजीव गांधी भी उसी समय।
अब देखो यहाँ पे आओ लवलीना, ये आपकी दूसरी महिला खिलाड़ी बनी, ये <clears throat> आपकी दूसरी ऐसी महिला खिलाड़ी बनेंगी जो आपको बॉक्सिंग में कोई ना कोई मेडल दिलवा रही हैं, यानी कि ब्रॉन्ज मेडल दिलवा रही हैं। ठीक है, पहले ही हम बहुत अच्छे से जानते हैं। ठीक है, और टोटल नंबर ऑफ प्लेयर भी याद रख लो कि कितने हैं अपने पास, तीन है बॉक्सिंग में जो आपको ब्रॉन्ज मेडल दिलवा चुके हैं। बजरंग पुनिया को याद रखो कॉमनवेल्थ में, कॉमनवेल्थ में नहीं, इनको आप याद रखो, ये ओलंपिक से पहले ये आपके विश्व रेसलर या पहलवानों की रैंकिंग में पहले स्थान पे चल रहे थे, लेकिन चूक हुई थोड़ी सी, ब्रॉन्ज मेडल में सेटिस्फाई हो गए, कोई बात नहीं। हॉकी टीम के बारे में याद रखो, हॉकी टीम के कप्तान कौन है? मनप्रीत सिंह है। और मध्य प्रदेश से कौन से खिलाड़ी पार्टिसिपेट कर रहे हैं? विवेक सागर कर रहे हैं। और ये आप कितने साल बाद मेडल जीते हैं? 41। और आपने लास्ट कब जीता और पहला कब जीता?
अस्सी। उन्नीस सौ अट्ठाईस।
1928, ठीक है। और 1908 में भी, हालाँकि हमने हॉकी की हॉकी टीम आपकी 1908 में ओलंपिक में खेलने जाती है हॉकी टीम अकेली, याद रखना, शायद कभी पूछता है तो आप बता देंगे 1908 में इंडियन हॉकी टीम शामिल हुई थी, ठीक है। अब देखो आगे की बात, अब देखो पीवी सिंधु से भी कई सारे क्वेश्चन बनेंगे। पीवी सिंधु से पहला क्वेश्चन जो बड़ा महत्वपूर्ण रहेगा, ऐसी भारतीय महिला, जो अभी पॉइंट आप बात कर रहे थे अपन लोग उसके बारे में, ऐसी भारतीय महिला ये कौन से नंबर की है जिनको सिल्वर पदक जिन्होंने जीता है, तो आप बताएँगे पांचवी, यही तो पॉइंट अभी बात बताया था। तो ये अपने देश की सभी महिला खिलाड़ियों की बात कर रहे हैं, किसी खेल विशेष में बात नहीं कर रहे हैं। अभी तक जितनी भी महिलाएँ खिलाड़ियों ने सिल्वर जीता है उसमें ये कौन से पोजीशन पे है? फिफ्थ रैंक है, पांचवें पोजीशन पे है। लेकिन एकमात्र ऐसी महिला खिलाड़ी बनी है, लेकिन एकमात्र ऐसी महिला खिलाड़ी बनी है जो लगातार दो ओलंपिक में, जो लगातार दो ओलंपिक में आपको पदक दिलवाएँगे, ठीक है। और पुरुष या आपसे पूछे कि मेंस प्लेयर में, तो आप किसका नाम ले देंगे? अरे सुशील का, सुशील कुमार, ठीक है। तो आप पुरुषों में पूछेगा तो आप किसका नाम बताएँगे? तो सुशील कुमार का नाम बता देंगे। तो इस टाइप के क्वेश्चन हमारी एग्जाम में बनेंगे। अब क्या, और इसके अलावा क्या क्वेश्चन बन सकते हैं? इसके अलावा क्वेश्चन बन सकते हैं, हमसे पूछेगा, इसके अलावा क्वेश्चन बनेंगे, आपसे पूछेगा क्या कि बताओ कि 2020 या 21 ओलंपिक की ओपनिंग कहां हुई थी? तो जापान के शहर टोक्यो में। अब देखो कि आपसे पूछेगा उद्घाटन किसने किया? नोरुहिते। वहां के कौन है? सम्राट प्रिंस है, राजा है, नोरुहिते के द्वारा। अब पूछेगा कितनी तारीख, ये तो है 23 जुलाई और 8 अगस्त से शुरू हुआ, ठीक है। ये सारी बातें याद रखना है। मैस्कॉट शुभंकर मिराई तोबा, सोमेटी पैरालंपिक में मिराई तोबा का कलर कैसा था? इंडिगो ब्लू। और उसका क्या अर्थ है? उसका क्या अर्थ है मिराई तोबा का?
पता नहीं कौन सा इन्फिनाइट भविष्य।
अनंत भविष्य, अनंत काल, फ्यूचर इनफिनाइट, ठीक है। अब पूछेगा फिर आपसे बताइएगा कि आपने पहली बार ऐसा किया था कि किसी ओलंपिक में, किसी ओलंपिक में आपने स्लोगन आदर्श वाक्य में संशोधन किया, बदलाव उन्नीस बीस, दो हजार बीस में, ठीक है, कम्प्यूटर जोड़ दिया, बस ये बात है, याद रखना है।
नहीं बीस बीस। कम्युनिकेट।
हाँ अब पूछेगा, हाँ एंथम सॉन्ग, एंथम सॉन्ग क्या था? हिंदुस्तानी वे, किसने कंपोज किया? ए आर रहमान ने। और फिर पूछेगा कि किसने गाया? अनन्या बिरला ने गाया। तो पहले हम क्या करेंगे, ओलंपिक के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे अगली क्लास में, और उसके बाद पैरालंपिक 2020 की शुरुआत करेंगे। तो आज का बड़ा ऐतिहासिक दिन है कि आप लोग
पूरे एक साल कंप्लीट हो
21वीं सदी में तो हैं और हम 21वीं सदी के 22वें वर्ष में कल प्रवेश कर जाएँगे। तो याद रखो कि इस 21वीं सदी के 22वें वर्ष में आपको कुछ ऐसा करना है कि दुनिया लगे कि इसने कुछ 21-22 जैसा किया है। ठीक है, मिलते हैं, आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।